चिले कबरों में आगे बढ़ेंगे और बड़ी कबर आपको दादे कानपूर में एक बार फिर ट्रेंड पल्टाने की साज़िश दो इस पूरे मामले पर जाज परतान में जोटी है तो एक बार फिर से ये साज़िश जो है वो सामने आई है हाला कि किसकी हरकत है किसने इस पूरे घटना को अंजाम देने की साज़िश रची थी ये अभी जाज का विशे है तो ट्रेक पर फिर ये सिलेंडर मिला है से पहले अग अनिल कुमार हमारे साथ कानपूर से लाइफ जुड़ गए हैं, अनिल एक बार फिर से आपका रूप करना चाहेंगे, क्योंकि आपने दिखाया था कि किस तरह से मौके पर मौाइना जो है अधिकारियों की तरह से किया जा रहा है, अभी तक की जानकारी में क्या कुछ निकल क सामने आ रहा है, क्या ताज़र जानकारी अधिकारी मौके पर पहुंचे हैं, क्या कुछ अभी तक निकल कर सामने आया है, इस गटना से जुड़ा हुआ प्रेमपूर रेलवे स्टेशन है तो आज 300 मीटर के दूरी पर ही ड्राइबर ने दूर से ही सेंडर देख लिया था अना कि उसने इमर्जेंसी ब्रेक लगा लिले उसने को रोक लिया और तेंड को रोकने के बाद मौक्के पहरे वालादिकारी बुराया है और सभी आणाधिकारी मौके पर आय जांचिज जाज कानपूर में लगातार पिछले 38 दिनों में तीसरी ऐसी घटना हुई जिसको जो नाकाम साजिस थी और कहीं न कहीं एक बड़ी साजिस करने की पुरी टीम को साजिस की गई थी आप बता दे की कानपूर के जो पंकी है पंकी में सावरमत्री टेन को ट्रेल किया गया था और दे लेकिन अनेल धम जिस तरह से देख रहे हैं एक के बाद एक की तीसरी घटना है जब इस तरह से यह तस्वीर निकल कर सामने आई है हाला कि लोको पाइलेट की सूझ भूश्टा के चलते बड़ा हाथसा यहां होने से टल गया है लेकिन एक की बाद एक इस तरह की घटना आन क्योंकि एक तरफ जाज जारी है आतंक की साज़िस्तिवितार जुड़े माने जा रहे थे अब एक बाद पर से यह तस्वीर इसको लेकर क्या कुछ कहना है तीम का ते बिल्कुल लगबग जो जो भी स्वास कर रहा है जो निसाना बना रहा है वी इसको बना रहा है आप पता दे कि चाहें को कलिंद्री हो और फिर चाहें साबरमतिट्रेन हो लगा ता जिस साब से उसको पलटाने की साज़िस्ति गई है तो कहीं ना कहीं क्योंकि इस तरह की गटना पहले भी आ चुकी है तो क्या तमाम गटनाओं को जोड़ कर विजाच आगे बढ़ाई जाएगी तर पॉसी बोलो तुझार बात करने की कोशिश कीजिएगा सर क्या कुछ बोलेंगे क्या सब्सक्राइब करने को तयाद नहीं है लेकिन जिस हिसाब से लगातार गटना हो रही है यह कौन सी एक्च्वल कौन सी जगह है और जिस तरह से कहा जा रहा है कि जिस जगह पर यह सिलेंडर मिला है आसपास के जो इस्थाने पुलिस है उनको भी यहां पर सतर कर दिया गया है तो क्या वहां से कोई जानकारी अभी तक निकल कर सामने आई है जी यह कानपूर से महाज 35 किलोमिटर की दूरी पर लोकेशन है यह प्रेमपूर रेलवे स्टेशन है प्रेमपूर से महाज 200-300 मिल्टर की दूरी पर यहीं पे एक सिलेंडर रखा हुआ था और सिलेंडर रखने के बाद हारा कि यह जो यह रूट है यह दिल्ली जहावडा रूट है जो की एक जो सुबर मालगाड़ी है इलावाज जा रही थी उसी मालगाड़ी में जो ड्राइवर था लोको पालिट था उसने दूरी से ही चीजों को देख लिया था और देखने के बाद उसने इमर्जनसी बेक लगा दिया थे उसने सब कुछ देखा देखेर इस जाज में क्या कुछ निकल कर सामने आता है यह बड़ा सवाल है फिलाल बहुत शुक्रिया ने तमाम जानकारी देने के लिए तो देखे तस्वीर भी आपको दिखा रहे है यह वो ट्रैक से चोटा सिलिंडर बरामत हुआ जो की खाली बताये जा रहे है जिसकी जाज परताल की जा रही है